अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की भारत यात्रा से भारत को क्या मिला, अगर इस दृष्टिकोण से हम विचार करते हैं, दो दिन अमेरिका के राष्ट्रपति भारत के यात्रा पर थे, वो 36 घंटे उन्होंने भारत में गुजारे और उसके बाद में आज का दिन ये काफ़ी उनके लिए अहम रहा, because आज जो था हैदराबाद हाउस में जिस तरह की चर्चा हुई और जिन संधियों पर वहाँ पर हस्ताक्षर हुए, उसको देखते हुए अगर हम इस दृष्टिकोण से देखते हैं कि भारत को इसमें क्या मिला, तो हम ये कह सकते हैं कि इस यात्रा के दौरान भारत का जो सामरिक महत्व है ये रेखांकित हुआ है। पहली बार ऐसा हुआ था कि अमेरिका राष्ट्रपति की ये जो भारत यात्रा थी, जिसको हम स्टैंड अलोन कह सकते हैं, जिसको जिसके साथ और किसी देश की यात्रा उसके साथ नहीं जोड़ी गई थी। जैसे कि इसके पहले जब भी अमेरिका के राष्ट्रपति भारत की यात्रा पर आए हैं, उन्होंने भारत के साथ और किसी देश की यात्रा को भी जोड़ा था। और 2006 तक जब जॉर्ज बुश भारत की यात्रा पर आए, तब तक तो जब भी अमेरिका के राष्ट्रपति भारत की यात्रा पे आते थे तब वो पाकिस्तान में भी जाते थे। जैसे कि मार्च 2000 में बिल क्लिंटन आए थे, वो पाँच घंटे के लिए क्यों ना हो पाकिस्तान चले गए थे। और जब 2006 में जॉर्ज बुश आए थे, उसके बाद में भी वो पाकिस्तान गए थे। लेकिन 2006 के बाद में ये जो दौर था, इस दौर में हम देखते हैं कि कि ये पूरी तरह से पीछे गिर गिर चुका है। और ये पहली ट्रंप की यात्रा रही है कि जब ट्रंप सिर्फ और सिर्फ भारत की यात्रा पर आए थे। ये दर्शाता है कि भारत का अमेरिका की नज़र से जो बढ़ता हुआ सामरिक महत्व है ये रेखांकित होता है। और इसको चलते हुए इस यात्रा के दौरान डोनाल्ड ट्रंप ने भारत के सिलसिले में कुछ आशावादी वक्तव्य किए हैं, जिसमें उन्होंने कहा है कि अब तक हम भारत की जो सहयोग थे उसकी अपेक्षा करते थे जहां तक दक्षिण एशिया का सवाल है, लेकिन अब हम भारत की अपेक्षा जो करेंगे वो ग्लोबल कॉम्प्रहेंसिव स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप के लिए करेंगे। माने कि संपूर्ण विश्व में जो अमेरिका सत्ता संतुलन बनाने का प्रयास कर रहा है, उसको देखते हुए उसमें भारत का सहयोग लिया जाएगा। और जो भी अमेरिका के सामरिक धोरण है विश्व के संदर्भ में, उसके चलते भारत का सहयोग लिया जाएगा, वो एक है। और उसके बाद में उन्होंने ये भी कहा है कि आज के इसमें जो महत्वपूर्ण संधि पर हस्ताक्षर हुआ है उसमें एक थ्री बिलियन डॉलर्स का एक डिफेंस डील जो है वो डिफेंस डील पर स्वाक्षरी हुई, जिसके चलते M H sixty Romeo military helicopters America की तरफ से भारत को मिलने वाले हैं, अपाचे हेलीकॉप्टर्स मिलने वाले हैं। लेकिन इस रक्षा संधि में एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है जो हम सबको जाननी ज़रूरी है, और वो ये है कि ये रक्षा संधि में कोई भी टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र का ट्रांसफ़र की बात नहीं कही गई है। जिसके, इसके पहले जब भी हम रशिया के साथ में कोई इस तरह की संधि, रक्षा संधि करते थे, तब मिलिट्री हार्डवेयर के साथ में हमें रशिया की तरफ से कई सारे इक्विपमेंट्स की और टेक्नोलॉजी भी मिलती थी, जिसका प्रोडक्शन जब बाद में भारत में होता था। लेकिन अमेरिका अब तक किसी भी तरह का टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र के लिए भारत के साथ राजी नहीं है और इसी भी संधि में कोई भी जो प्रोडक्शन है, जॉइंट प्रोडक्शन है, वो भारत में नहीं होगा, ये हम हम अमेरिका के तरफ से ही इंपोर्ट करेंगे। तो इसमें अमेरिका का फ़ायदा बहुत ज़्यादा है। उसके बाद में और एक संधि थी जो हमारे एनर्जी सिक्योरिटी के दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण थी, जबकि हम अब ईरान की तरफ से हमने तेल का आयात करना अभी रोक दिया है और हमारी जो तेल की समस्या है उसको चलते अमेरिका ने भारत के साथ में एक संधि की है, जिसके चलते अब अमेरिका भारत को तेल सप्लाई करेगा। लेकिन इस बात को भी हमें जानना काफ़ी ज़रूरी होगा कि हमें ईरान के तुलना में अमेरिका का जो तेल है वो महंगा है। ईरान हमको इंश्योरेंस पर काफ़ी सारा एक तरह का उसमें हमें सहूलियत मिलती थी, उसका रिपेमेंट करने के लिए सहूलियत मिलती थी और ईरान का 40% रिपेमेंट जो है हम रुपये रुपये में करते थे, तो इससे हमारा काफ़ी फ़ायदा होता था। लेकिन अमेरिका का जो तेल है वो हमारे लिए इतना सस्ता नहीं है जितना कि ईरान का है, तो उसके लिए भी हमें आने वाले टाइम में अमेरिका के साथ में आ, कुछ इस तरह के निगोशिएशंस जो है वो करने पड़ेंगे। उसके बाद में हम देखते हैं कि आतंकवाद के संदर्भ में आ, कल डोनाल्ड ट्रंप साहब ने मोटेरा स्टेडियम पर पाकिस्तान के संदर्भ में बात की थी कि हम पाकिस्तान के साथ में प्रोडक्टिव रिलेशंस बनाएंगे और प्रोडक्टिवली काम करेंगे और पाकिस्तान पर हम दबाव बनाएंगे कि जो भारत में क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म को रोके। लेकिन इस बात को उन्होंने फिर से एक बार आज दोहराया है। लेकिन इस बात में संदेह है कि डोनाल्ड ट्रंप जिस तरह से उन्होंने बात की है कि क्या वो वास्तविकता में उसको ला पाएंगे, because जहाँ तक अभी अमेरिका और पाकिस्तान के संबंधों का सवाल है, अमेरिका के शॉर्ट टर्म इंटरेस्ट के लिए पाकिस्तान की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। 29 फरवरी को अमेरिका अफगानिस्तान में तालिबान के साथ में एक महत्वपूर्ण संधि पर हस्ताक्षर करने वाला है और उसके बाद में अमेरिका अपनी सेना अफगानिस्तान से हटा देगा और वहाँ पर तालिबान का एक फिर से एक बार राज आने वाला है। और उसके टाइम में जब 1996 से लेके 2002 तक अफगानिस्तान में तालिबान का शासन था, उस टाइम में भारत के जम्मू और कश्मीर में आतंकवाद का बड़े पैमाने पे फैला हुआ था। लेकिन अभी जो भारत का कंसर्न है कि फिर वहाँ पर जब तालिबान आएगा तो भारत के सुरक्षा के लिए काफ़ी बड़ा आह्वान हो सकता है। लेकिन इस पर भी डोनाल्ड ट्रंप ने बात नहीं की है कि भारत के जो कंसर्न्स है क्या उसको अमेरिका किस तरह से उसको एड्रेस करेगा, उसके बारे में भी ट्रंप ने कुछ बात नहीं की है। और मुझे लगता है कि वास्तविकता में ट्रंप ये पाकिस्तान पर दबाव नहीं ला पाएंगे, because उनको अभी पाकिस्तान की काफ़ी ज़रूरत है। जब अमेरिका अपनी सेना अफगानिस्तान से हटाएगा तो वो दो ही उनको रास्ते हैं, एक ईरान का रास्ता है और दूसरा पाकिस्तान का रास्ता है। ईरान का तो रास्ता वो कभी अपना सकते ही नहीं है, जिस तरह का शत्रुत्व अभी ईरान में और अमेरिका में है। तो पाकिस्तान के सिवा उनको और कोई पर्याय आज की घड़ी में उपलब्ध नहीं है। तो इसलिए पाकिस्तान को आ, किसी भी तरह से ठेस पहुंचाए या किसी भी तरह से दुख पहुंचाए, ऐसी कोई बात ट्रंप फिलहाल नहीं कर सकते हैं। और अंतिमतः हमें ऐसा लग रहा था कि जहां तक व्यापार की बात है और भारत के आर्थिक हित संबंधों की बात है, डोनाल्ड ट्रंप कुछ इस तरह की अनाउंसमेंट करेंगे जिसके चलते भारत का जो जीएसपी का स्टेटस है जो उन्होंने निकाल लिया है वो फिर से रीइंस्टेट करेंगे और भारतीय जो निर्यात है उसको बड़ा एक्सेस अमेरिकन मार्केट में, जिसको हम टोल फ्री एक्सेस कहते हैं, वो मिलेगा। लेकिन उस तरह की भी कोई अनाउंसमेंट इस दौरान डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से हुई नहीं है। मुझे ऐसा लगता है कि सामरिक दृष्टिकोण से ये जो पूरी यात्रा थी ये काफ़ी सफल रही है, जिसमें भारत का महत्व बढ़ने के लिए काफ़ी उसका फ़ायदा हुआ है। लेकिन जहाँ तक भारत के आर्थिक हित संबंधों का सवाल है, भारत के जो कोर कंसर्न्स है जो सिक्योरिटी से रिलेटेड हो सकते हैं, ट्रेड से रिलेटेड हो सकते हैं, उनको एड्रेस करने का बहुत गंभीरता से प्रयास इस यात्रा के दौरान ट्रंप की तरफ से हुआ है, ऐसा मुझे नहीं लगता है। दोनों ने भी लो हैंगिंग फ्रूट जो है कि ऐसे फल जो दोनों भी बड़े इजीली तोड़ सकते हैं, ऐसे ही फलों पर उन्होंने लक्ष्य केंद्रित किया है। लेकिन जिससे कोई विवादास्पद मुद्दा खड़ा हो सकता है, जिसको डोनाल्ड ट्रंप को आने वाले इलेक्शन में जिसको जिसमें अमरीकी लोगों की तरफ से तकलीफ हो सकती है, ऐसा कोई भी बात डोनाल्ड ट्रंप ने नहीं की है। तो इसलिए उन्होंने इस यात्रा के दौरान अपने जो जो अपने जो चुनाव आने वाला है राष्ट्र राष्ट्रपति पद का, उसको भी ख्याल में रखते हुए उसकी भी कुछ हद तक तैयारी की है, ऐसा हम बोल सकते हैं। तो एक तो Donald Trump as a statesman करके या और डोनाल्ड ट्रंप की modi के साथ में जो पर्सनल केमिस्ट्री है उसको अच्छी तरह से उसका दर्शन इस यात्रा के दौरान हुआ है। लेकिन आने वाले टाइम में Donald Trump as an industrialist, Donald Trump as a real estate tycoon, Donald Trump as a builder, उस नाते वो जिस तरह की सौदेबाजी करते हैं और जिस तरह का व्यवसायिक दृष्टिकोण रखकर वो बड़े ही हार्ड निगोशिएटर बनते हैं, वो आने वाले टाइम में पता चलेगा कि डोनाल्ड ट्रंप ये किस तरह से भारत के साथ में उन्होंने जो वार्ता की है, जो वक्तव्य किए हैं, उनको किस तरह से वास्तविकता में लाते हैं या नहीं।